सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट फेस्बुक के टाउन हॉल में पीएम मोदी मा के उपर पूछे गए एक सवाल पर भावुक हो गए इतना ही नहीं फेस्बुक के टाउन हॉल में जब मा की बात करते हुए पीएम मोदी रोव पड़े पीएम मोदी फेस्बुक के कारे ले जहां पर सवाल-जवाब के एक सत्र का आयुजन किया गया था इस कारिक्रम में पी-ए-मोदी ने अर्थ विवस्था से लेकर कई एहम मुद्दों पर सवालों के जवाब दिये टाउन हॉल कारिक्रम में फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ड ने प्रधर मंत्री से कि उनकी इस मुकाम तक पहुचने में उनकी मा का क्या योगदान रहा इसके बाद उनका गला रूंद गया और वे रो पड़ी now I understand that that your mother is very important in your life, so I'm hoping that you'll tell us a bit about her ma my own Mama what but highly the that I'd really like to congratulate the parents of Mark for actually giving birth to mark and actually giving birth to someone who has managed to link the world congratulations I request will you please stand up would like to see you could you please stand up we'd like to see you I think this is probably the first occasion that marks actually invited you I think if you look at anyone's lives if you look at their autobiographies generally you find two things are always there one would be the what was the role of my teacher in my life and what was the role of my mother in my life and that's true of everybody I come from a very humble family my parents played a very big role in my life I came from a very poor family you probably know that I used to sell tea at the railway station nobody could have I think no one can imagine that this is the bad karakram me maujud sabhi low power quote or bad myself and I hope that their blessings will give us strength to remain on the right path that is the mother's biggest strength a mother will never want that you become something but she will want she will be more focused on how you become something how you are be become anything it's not what you become that a mother is going to want a wish for it's it's how you become that and I think that is why this is the biggest contribution in anyone's life what the role the mother plays thank you mark karka ha Karkarkolos a BRING we're an example of what the Loksick so I'm excited to hear today about how you see these goals and why the world should be optimistic about the future of India. Thank you and welcome to Facebook. PM Modi का जवाब अपने सवाल पुछा कि लोग भारत के प्रत पास बड़ी आशा भरी नजर से देख रहे हैं अपको क्या लगता है? जब आप भारत आए आप किसी टेंपल में गए बड़ी आशा भरी नजर से और देखिए आप कहां से कहां पोंच गए आपका अनुभव कहता है कि जो भारत से आशा भरी नजर से प्रत में हैं ये आपका खुद का अनुभव बता रहा है ये दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र अगर आर्थिक नजरिय से देखा जाए जुकरबर्ग का दूसरा सवान सोशल मीडिया से कैसे बदला वाया? जब मैंने सोशल मीडिया को अपनाया तब मुझे ही मालूम नहीं था कि मैं कभी मुख्य मंत्री बनूगा, कभी प्रधान मंत्री बनूगा तो मैंने ये तो सोचा नहीं था कि सोशल मीडिया का मुझे गवर्नन्स में भी काम आ सकता है मैं जब सोशल मीडिया से जुड़ा तो एक टेक्नलोजी के प्रती मेरी कुरियोसिटी रहती थी मैंने देखा कि मैं किताबों के द्वारा दुनिया को समझने की जो कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मनुष्य का स्वभाव है कि टेक्सबूक के बज़ए अगर गाइड मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा लगता है और गाइड से भी अगर कोई शौर सजेशन्स दे देता है तो और अच्छा लगता है मेरे लिए शोशल मीडिया ने ये काम किया मुझे बहुत ही कम समय में दो-चार सब्दों से मुझे चीन चीजों की जरूरत थी वो मिल जाती थी और दूसरा फाइदा ये हुआ कि मैं बहुत ज्यादा पड़ा लिखा नहीं हूँ कि बहुत मेरे पास वो सभाग्य नहीं था कि मुझे कोई ज्यादा ज्यान अरजीद कर सको लेकिन मेरी उस कमी को सोशल मीडिया ने भर दिया दो-चार सब्दों से भी मेरी दुनिया चल जाती थी आपकी सरकार भारत की जनता को कनेक्टेट रहने के लिए क्या करती है प्याम प्यादा ने भारत ने दो बातों पर एक्वली बल देना पड़ेगा एक फिजित पिजिकल इंफा सचार जिसको हम नकार नहीं सकते क्योंकि मेरे देश की वो रिक्वार्मेंट है और दूसरा डिजिटल इंफा सक्षर क्योंकि मैं पहले ये काम करूँ फिर दूसरा करूँ फिर तीसरा करूँ तो तो वक्त चला जाएगा तो मुझे साइमेंटेनियस सारे चीज करने पड़ेंगे और ये मेरा कन्विक्शन है कि आज के 21 सदी में जितना महत्व हाइवेज का है उतनाई महत्व आइवेज का है हाइवे भी चाहिए इंफर्मेशन वेज भी चाहिए भारत में 600,000 बिलेजीज है ये नंबर ही इतना बड़ा है कि लोगों को वहीं से डर लग जाता है और करीब धाई लाग पंचायते हैं मेरी कोशिश है कि नेक्स फाइव यर मैं इन सभी गाउं को अप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़ दूँ क्या मेक इन इंडिया सफल होगा प्रणी आफ द्टिकल पर्ण प्राइबर निगदा कर से युवर्ण थी प्राइब मीनिस्ट प्राइबर युव का जोप प्राइबर चुज़ प्रान पटेबर अरो बिल नेंटी नेंडिया है पीए मुदी का जब श्कूटर जब टर्न करना होता है ऐसे जारा स्कूटर इटेक्स हाफ ए सेकंड और आपको पता चाहां यार स्कूटर ऐसे जारा था इधर आ गया लेकिन एकर 40 डिपे वाली ट्रेन को मुझे इधर से इधर लाना है तो काफी देर लगते हां यार इधर ग कि इतना बड़ा देश कि आपको एक कि बड़लाव निरंतर होते हैं कि बहुत सारे होते हैं कि अब जब उसका क्युमिलिटिव इफेक्ट कुछ समय के बाद धान आता है तब लगता है कैसे से कैसे हो गया कि अब आप देखिए भारत में 40 साल पहले बैंकों का राश्च्छेकन हुआ कि इस मकसद से हुआ कि बैंक गरीबों के काम आनी चाहिए लेकिन 40 साल में 60 परसेंट पॉपिलेशन उसका बैंक एकाउंट नहीं था अब अब काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसका हिसाब कैसे लगा हो गए चालीज साल में 180 मिलियन लोग बैंक का एकाउंट नहीं था यह सरकार आई 100 डेज में 100 डेज 180 मिलियन अब आप स्पीड देखो स्केल देखिए यह देखो का अरे वहां कैसे हो गया भाई जो 40 साल में नहीं हुआ वह सौ दिन में कैसे हो गया तो यह बदलाव की स्पीड है बदलाव की स्पीड है जिस प्रकार से अभी मैंने अभियान चलाया और वर्ल बैंक ने इनिसेटिव लिया इस अब डूइंग बिजनेस अब इस अब डूइंग बिजनेस के रेटिंग में भारत दुनिया में हां 140 नंबर पर खड़ा है और जो रिपोर्ट देखकर के सोचेगा वो कभी भारत में आने आने के लिए निए सोचेगा तो आपाइब क्योंकि कंपनी का जब बॉर्ड बैठता है तो कागल लेगे बैठता है वो कोई देखने के लिए थोड़ा आता है जैसे फेस्बुक वाले टेंट टेंपल में आ गए पी एम मोदी का ये इंटरव्यू सोचल साइट्स पर खूब वायरल हो गया है और इसे दुनिया भर में पसंद किया जा रहा है ब्यूरो रपोर्ट डी लाइव निउस